दिस इज मुकेस फ्रॉम अनकेडमी एक अनॉंसमेंट है कि आध जो है मॉक टेस्ट का आयोजिन किया जा रहा है सामको साथ बजे ये मॉक टेस्ट जो होगा अनकेडमी पे होगा और आप अगर चाहें तो इस मॉक टेस्ट को दे सकते हैं बेडाउट अनी इन्रोल्मेंट हो लीड कर रहौ है कहाँ आपकी कम टेस्ट आपको पूरी पिंचर क्लिए प्रजर गिले से लेकिट हैं पाट आप वरत लोह जो है test series लगे हुए test लगे हुए लेकिन उसमें आपको फिर प्रॉब्लम होती है कि enrollment की मैंने आपको बोल रखा है बहुत बार की enrollment अगर आप किसी भी course में कराते हो तो अलग से test series के लिए आपको पैसे नहीं देने पड़ते हैं लेकिन कोई बात नहीं वह सब आपका नजरिया है सोचने का तो आपके नजरिया के सामने free of cost जो है आज मौक टेस्ट होगा साथ बज़े जो है और इसमें आप चेक करेजिए और इसी टेस्ट का जो है बारा तारीक को साड़ 50-50 यूज़ करना है मतलब पूरी स्ट्रेजी जो है बारा तारीक को साड़े नोबजे डिसकस की जाएगी स्मॉक टेस्ट की और मौक टेस्ट सभी के लिए अब आपको करना क्या है डिस्क्रिप्शन वे नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा आपको इसको क कि उसमें कौन टॉप 10 रहते हैं या कौन टॉप करता है या आपकी कौन सी रैंकिंग रहती है और जिसकी तियारी बिल्कुल भी नहीं है ठीक है अगर लेकिन वो निसकानों ने फर्म भर रखा तो पेपर तो देने जाओगी जाओगी तो एक बार मौक टेस्ट से आपको कमी है क्योंकि दो दिन बाद में में डिसकस करूँगा तो मैं स्टेटेजी बताऊँगा कि इन इन कोश्चनों को आपने गलत किया और यह इस बुक से रिलिटेट है और इस बुक को आपको पढ़ना चाहिए अगर अभी भी नहीं पढ़ा है तो अभी भी 30 दिन के आसपास और तीस दिन में बहुत कुछ हो सकता है समझ माय आपको तो आपके त्यारी हो या ना हो आपको मेरे अकॉर्डिंग जो है मौक टेस्ट यह देना चाहिए साथ बज़े लगा हुआ है थेंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग डिस अनॉंसमेंट हैब गुड डे एंड गॉड आपके लिस दो